Good morning students, आज हम English में Lesson 6 My Body करेंगे यहाँ पर देखिए, Pre-Reading में एक चितर दिया गया है और यहाँ पर सभी Parts of Body को दिखाया गया है उनके नाम के साथ है Eye, Arc, Nose, Nark, Mouth, Mew, Chest, छाते, Arm, बाजो, Fingers, उंगलियां Head, Seal, Ears, Kaan, Neck, Garden, Solder, कंधे, Elbow, कोहनी, Hand, हाथ Knee, घुटना, Foot, पैर, थाई जांग हिया, जंगह, Leg, Tong, Toes, पैर के उंगलियां अब इसके बाद कुछ केशन है आप सोच कर इनके आंसर मुझे बताईए Tell Names of Different Parts of the Body शरीर के विभिन भागों के नाम बताईए तो किन ही पाँच पार्टस ओफ पोड़ी के नाम बताईए Very good, Head, Hair, Forehead, Eyes, Ears, Nose, Mouth, Neck, Chest, Hand, Leg, Foot, Toes आगे है, What do you do with your eyes? आप अपनी आँखों से क्या करते हैं? तो बताईए आप अपनी आँखों से क्या करते हैं? हम अपनी आँखों से देखते हैं I see with my eyes मैं अपनी आँखों से देखता हूँ अगला केशन है Which part of your body helps you to run, walk or jump? आपके शरीर का कुण सा भाग? आपको दोडने में, चलने में और कूदने में साहेता करता है तो कुण सा पार्ट करता है? आपके टांगे आपको रन करने के लिए, walk के लिए और jump के लिए help करती है आगे है, what do you do with your hands? आप अपने hands से, हाथों से क्या करते हैं? तो बताइए, आप अपने हाथों से क्या करते हो? वेरी गुड़, कोशिश कीजिए, हाथों से हाँ में क्या करते हैं? काम करते हैं, किसी भी चीज को पकड़ते हैं, लिखते हैं, है ना? तो यहाँ पर आप क्या बता सकते हो? हम अपने हाथों से क्या करते हैं? किसी भी चीज़ को पकड़ते हैं और लिखते हैं खाना खाते हैं हाथ से है न उसके बाद है उसके बाद ये पोएम है यहाँ पर पोएम हम पहले रिसाइट करेंगे और फिर मैं इसका मतलब आपको समझाऊंगी चलिए recite करते हैं एक बार मैं बोलती हूँ और फिर मेरे साथ आप बोलने की कोशिश कीजिए Here are my ears Here is my nose Here are my ears Here is my nose Here are my fingers Here are my toes Here are my fingers Here are my toes Here are my eyes Both open white Here are my eyes Both open white Here is my mouth With white teeth inside Here is my mouth With white teeth inside Here is my tongue That helps me speak Here is my tongue That helps me speak Here is my chin And here are my cheeks Here are my hands That help me play Here are my hands That help me play Here are my feet For walking today Here are my feet For walking today Here are my feet For walking today Poem recite करने के बाद चलिए इसका मतलब जानते हैं Here are my ear Here are my ears Here is my nose Here is my nose Here are my fingers Here are my fingers यह मेरे पेर की उंगलियां है, here are my eyes, यह मेरी आखे हैं, both open wide और जो दोनों खुली होती है, here is my mouth, यह मेरा मूँ है, with white teeth inside, जिसके अंदर सफेद दात है, here is my tongue, यह मेरी जीब है, that helps me speak, जो मुझे बोलने में सहेता करती है, here is my chin, यह मेरी ठोड़ी है, and here are my cheeks, और यह मेरे गाल है, here are my hands, यह मेरे हाथ है, that help me play, जो मुझे खेलने में सहेता करते हैं, here are my feet, यह मेरे पैर है, for walking today, और आज चलने के लिए, पैरो से हम क्या करते हैं, चलते हैं, तो dear students, आज के लिए हम क्या करेंगे, यह poem बार बार recite करते हुए हमें learn करनी है, और इसको अच्छे से समझना है,